ऑटो सेल्स के जो नंबर आ रहे हैं ना, उसमें नंबर्स के बाद का जो कंपनीज का रिएक्शन है ना, वो ठीक है और इस बार का डाटा भी ठीक लग रहा है। ये कंटिन्यू होगा? ऑटो में कहीं आपको कोई Valuation की चिंता तो नहीं लग रही है? ये अक्रॉस पूछ रहा हूँ sir, two wheeler, four wheeler और इसमें कमर्शियल भी इंक्लूड कर लीजिए आप।
टू व्हीलर्स में मुझे लगता है जी थोड़ा सा Valuation बढ़ गया है, रिवाइवल उतना नहीं आया है। अगर आप प्री कोविड और पोस्ट कोविड नंबर्स अब निकालेंगे, अब जाके वहाँ हम उन नंबर्स पे पहुँचे हैं। और जैसे मैंने बोला, रियलाइजेशन लेड ज्यादा है क्योंकि पर यूनिट रियलाइजेशन बढ़ा है। और टू व्हीलर्स में भी पहले 70% सेल 100 सीसी बाइक्स की होती थी, अगर आप पिछले एक साल के आंकड़े देखेंगे तो उल्टा हो गया है, टू थर्ड जो है 125 सीसी एंड अबव प्रीमियम सेगमेंट की हो रही है। पिछले आपने देखा होगा कि टीवीएस और बजाज ने थोड़ा बेटर किया है, दोनों ने प्रीमियमाइजेशन प्ले किया है। तो मुझे लगता है थोड़ा सा Valuation जो है टू व्हीलर मेकर्स में मुझे लगता है थोड़ा ज्यादा है और रूरल रिकवरी थोड़े अवे है, बट पैसेंजर व्हीकल अभी भी अच्छा लगता है। महिंद्रा महिंद्रा अभी कुछ समय पहले पंद्रह सौ रुपए पे था, फोर्टीन फिफ्टीन टाइम्स पे था, अभी उन्नीस सौ पे भी अराउंड एटीन नाइनटीन टाइम्स पे है। और अभी ट्रैक्टर सेगमेंट उनका फायर नहीं किया है। अगर आप देखिए बयालीस परसेंट मार्केट शेयर है वहाँ पे, एलसीवी में भी प्रेजेंट है, स्पेशली जो दो से साढ़े तीन टन का जो रेंज होती है वहाँ पे काफी डोमिनेंट मार्केट शेयर है, more than fifty percent market share है। और मुझे लगता है एक बाजार का कंसर्न है कैपिटल एलोकेशन को लेकर, जब से उन्होंने आरबीएल में स्टेक लिया था, वो अगर थोड़ा एड्रेस हो जाएगा तो मुझे लगता है री रेटिंग हो सकती है। तो, तो हमें कमर्शियल व्हीकल और फोर व्हीलर स्पेस बेटर लगता है अभी। रूरल रिकवरी आएगी तो शायद टू व्हीलर भी देख सकते हैं। और हमें एंसिलरी पे हमारा और पूरे वैल्यू चेन पे फोकस है, कौन जो है कंटेंट पर व्हीकल ज्यादा बना रहा है, किसका लिंकेज ईवी एडॉप्शन में ज्यादा है। तो कुछ एक कंपनीज है हमारे पोर्टफोलियो में, सोना बीएलडब्ल्यू है, संधा टेक्नोलॉजीज है, ऊनो मिंडा मैं बहुत समय से होल्ड कर रहा हूँ, लगभग छह सात साल से ऊपर का हमारा होल्डिंग पीरियड है। और कुछ एक पॉकेट्स हम और देख रहे हैं। केपीआईटी को मैं quasi quasi auto quasi IT company मानता हूँ, जो कि इलेक्ट्रिफिकेशन है। आप देखिए सॉफ्टवेयर कॉस्ट कार का आज से दो तीन साल पहले अठारह परसेंट, अभी तीस परसेंट है। और जो एस्टिमेट अगर आप देखें दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस का, तो कार का जो सॉफ्टवेयर और इलेक्ट्रॉनिक कॉस्ट है वो लगभग लगभग साठ परसेंट होगा। तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है ये सॉफ्टवेयर और कंटेंट और इलेक्ट्रिफिकेशन ऑफ कार की।